हेलो एवरीबॉडी, तो आज की इस प्रॉब्लम को जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये नीट की 2019 की प्रॉब्लम है। और ये जो प्रॉब्लम ली गई है ये जो हमारी equation of motion है, जो गति की इक्वेशंस होती हैं वहाँ से ये लिया गया है। और इस क्वेश्चन को हम देख रहे हैं कि अगर ये क्वेश्चन एक लेंथ इसकी बड़ी दी है, लेकिन हमें लगता है कि ये क्वेश्चन थोड़ा टफ होगा, लेकिन वास्तव में ये क्वेश्चन टफ नहीं है। अगर इस क्वेश्चन को पढ़ा जाए तो एक बहुत ही सिंपल जो हमारा गति की समीकरण का फॉर्मूला होता है वो इसमें सीधे सीधे अप्लाई होना है, और उस गति के समीकरण को अप्लाई करके ही हम ये फॉर्मूला फॉर्मूला अप्लाई करके इसका आंसर बड़ी आसानी से निकाला जा सकता है। तो गति की तीन समीकरण होती हैं। चलिए पहले क्वेश्चन हम पढ़ लेते हैं कि क्वेश्चन में इसमें दिया क्या है। और a ball is thrown vertically downward with a velocity of 20 meter per second from the top of the tower. It hits the ground after some time with a velocity of 80 meter per second. The height of the tower is, यहाँ पर हमें g, स्मॉल g यहाँ पर क्या है, this is the acceleration due to gravity और it is given 10 meter per second square. तो ये हमें इसमें यूज करना है। इसको यूज करके जो टावर की हाइट है, जो हम इसने कहा है कि एक बॉल है, एक टावर से वर्टिकली डाउनवर्ड इसको थ्रोन किया जाता है और with the velocity of and with the velocity of u, जैसे इनिशियल वेलोसिटी हम इसको बोलेंगे, और ये जो इनिशियल वेलोसिटी दी है that is equal to 20 metre per second ये दी है। और कुछ समय बाद ये ग्राउंड को हिट करती है और वहाँ पर जो इसकी फाइनल वेलोसिटी होती है, फाइनल वेलोसिटी को वी से दिखा रहे हैं और इनिशियल वेलोसिटी को यू से हम यहाँ पर डिनोट कर रहे हैं। तो ये जो दी है that is 80 metre per second. तो उसने कहा कि ये जो टावर है यहाँ से यहाँ तक इसकी हाइट क्या होगी वो हमें यहाँ पर फाइंड करना है। तो इनिशियल वेलोसिटी दी है और फाइनल वेलोसिटी हमारे पास है और हाइट ऑफ the tower हमें इसमें कैलकुलेट यहाँ पर करना है। तो एक जो हमारी equation of motion है उसको हम यहाँ पर देखते हैं। वो equation of motion हमारी कौन सी है, वी स्क्वायर बराबर u square plus two g h हमें यहाँ पर यूज करना है। V is the final velocity, u is the initial velocity and g is the acceleration due to gravity, h is the height. क्योंकि मोशन अंडर ग्रेविटी है तो यहाँ पर जी लेंगे। अगर मोशन अंडर ग्रेविटी नहीं होती, हॉरिजॉन्टल मोशन होती तो प्लेन पर मोशन होती तो वहाँ पर हम एक्सेलरेशन ए यूज़ करते हैं। और यहाँ भी acceleration due to gravity positive और निगेटिव होगा। अगर मोशन ऊपर से नीचे को हो रही है तो यहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो हमारा जी होता है वो हम उसको प्लस लेते हैं। अगर नीचे से ऊपर को गति हो रही है तो वहाँ पर जी हमारा यहाँ पर माइनस में हम उसको लेते हैं। तो ये भी हमें इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। बस हमें ये फॉर्मूला पता होना चाहिए और इस फॉर्मूले को लगा के हम सीधा ये आंसर इसका फटाफट निकाल सकते हैं। बस थोड़ी सी हमें इसमें गुना भाग करनी पड़ेगी। तो v यहाँ पर अगर हम h यहाँ से फाइंड करें तो h यहाँ पर क्या होगा, एच यहाँ पर हो जाएगा ये, अगर देखा जाए तो एच ये निकालेंगे तो ये हो जाएगा V square minus U square upon में यहाँ पर एक तरीके से टू इंटू में जी ये यहाँ पर आ जाता है। और इसका आंसर बड़ा सिंपल हो जाएगा। तो वी स्क्वायर क्या रखेंगे, एट्टी का स्क्वायर हमें यहाँ पर रखना है, और माइनस यू स्क्वायर क्या रखेंगे, ये हमें दिया हुआ है यहाँ पर जो इनिशियल वेलोसिटी है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, तो ट्वेंटी का यहाँ पर स्क्वायर हम रखेंगे और अपॉन में टू जी, टू इंटू में जी कितना है टेन। यहाँ पर यूनिट सभी की बड़ी आसान दी है तो हमें ज़्यादा इसमें एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, तो यूनिट सेम है, कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये इसको हम सीधे सीधे स्क्वायर ना खोल के बल्कि ए माइनस बी का whole, A square minus B square का जो होल स्क्वायर होता है वो फॉर्मूला यहाँ पर खोलेंगे। मीन्स एट्टी प्लस ट्वेंटी, इसी से आसान हो जाएगा क्योंकि हमें कैलकुलेशन को बहुत बड़ी नहीं करना है, नहीं तो आसान तो हमें टाइम की भी एग्जाम के जब कॉम्पिटिशन में हम बैठते हैं तो हमें टाइम का भी ध्यान रखना पड़ता है। तो एट्टी माइनस एट्टी माइनस ट्वेंटी और अपॉन में यहाँ पर ये ट्वेंटी, और अब ये कितना हो जाएगा हंड्रेड इंटू में यहाँ पर कितना सिक्सटी अपॉन में कितना ट्वेंटी और ट्वेंटी थ्री सा, तो ये कितना आ गया यहाँ से थ्री हंड्रेड और मीटर। तो ये टावर की हाइट यहाँ पर आ गई थ्री हंड्रेड मीटर। तो और इसमें हमारा आंसर कौन सा होगा, आंसर हमारा ये होगा ये। तो इस तरह से ये फोर्थ आंसर इसमें होगा। ये नीट की दो हज़ार उन्नीस की ये प्रॉब्लम है और बड़ी आसान प्रॉब्लम ही मैं देख रहा हूँ कि नीट में ज़्यादा टफ प्रॉब्लम नहीं आती है, ज़्यादा उलझे हुए क्वेश्चन नहीं आते हैं, सीधे सीधे बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। अभी तक मैं ये अ, एटीन क्वेश्चन में डिस्कस कर रहा हूँ, इससे पहले मैं सत्रह क्वेश्चन डिस्कस कर चुका था। तो सभी में मैंने क्वेश्चन में ये देखा है कि नीट की जो प्रॉब्लम्स है सीधे सीधे फॉर्मूले पे बेस्ड होती हैं, बिल्कुल भी उसमें कोई भी किसी तरह का अ, उलझाने वाला क्वेश्चन हमें नहीं मिलता है। तो चलिए अगली वीडियो के अंदर एक और प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे। आज हम इतना ही रखते हैं। Thank you, bye bye.